सीजन में सब्जियों के दामों में भारी तेज़ी बनी हुई है जिसके चलते घर का बज़र पूरी तरीके से बिगड़ गया है सब्जियों के दाम आस्मान चूरे है और मैं इस वक्त जैपूर की लाल कोटी सब्जी मंडी में मौजूद हूँ जहां पर तमाम जो ग्रहक है वो सब्जी लेने आए है लेकिन शंक का क्या उनके चैरे पर साफ दिखाई दे रही वह इस बात कि कि सब्जिया लगातार महऊनी हो रही है क्योंकि ऀप्तप लगातार बढ़ रहे हैं हमारी साथ हैं सब्जी ताम बढ़ आज दो दूसरी प्रची बहुत मेंगी थाली हो रही है आपके जो थाली है शाकार थाली भी काफी मेंगी हो रहे हैं तो अब क्या ख़रीद रहे हो आपका थैला तो पूरा बढ़ा ही नहीं आदा थैला है यह थैला वजन उठता नहीं है यह थैला बरके रख क्या है उनके भी यहाँ पर कमी देखने को मिल रही है वह आप से जानना चाहेंगे आप यहाँ पर सब्जिया बेच रहे हैं क्या लगता है मुस्कुरा रहे हो लेकिन मुस्कुराट के पीछे दर्द भी आपका भाईया यह सारा कारण रहता है बारिस का बारिस लेट औरनका कारण है अभी टमाटर पूरे इंदोस्ताम में सिर्फ एक ही जगह से लिए वो बैंगलोर से इसी कारण मेंगा है अभी कम देंपंदरा ब लगातार जो ग्राहक है वो कम यहां पर खरीद रहे हैं आप क्या बोलना चाहरे हैं मैं यह कह रहा हूं कि जेव में 1500 रुपे हो तब सब्जी मंडी में आओ घर का चार आदनियों का अगर फल और सब्जी लेके जाना तो 1000 रुपा पक्का चाहिए तो तभी आपका थैला भ थाल गातार जो महँए होती चाह रहिए और जिस तरीके से सवाल है हिसे और मानसून ओर इस+. आने vaalे दिनों में, सब्जी लेकी रresh से और बर सकती है